हाई व्यूवर्स, आज हम आपको गोभी के पकोड़े बिनाना सिखाएंगे, उसके लिए हमें इन सामगरियों की आविशकता है, एक केटोरी बेसिन, साफ की हुई वधली हुई फूल गोभी के 8-10 तुपले, स्वाधनिसार सींधा नमक, आदा छोटा चमच भुना हुआ घलिया पाउडर, आविशकता अमसार पानी, गरम मसाला पाउडर, अजवाइन, और तलने के लिए तेल, गोभी के पकोड़े बिनाने के लिए सबसे पहले हम कटी हुई गोभी को ब्लांच करेंगे, इसके लिए हम पानी को उपबालेंगे, इसके बाद हम इसमें कटी ब्लांच करें वह पीछ-पीछ में लगते रहीं दू प्लॉबी को ब्लांच करने के बाद आप हम इनसे करें के निकाल कर थेंडा होने के लिए छोड़ देंगे अब हम गोभी को मै सार नमक छाथ मसाला और धनिया पौड़र ढूंडा डालकर शुबना उधरीछ, अच्छे हम पकोड़े का बैकर बनाएंगे उसके लिए हम वेसन में अजवाइन, हल्डी पाउडर, लालमर्ज पाउडर, स्वाद नसार नमक, घर मसाला, सेंधा नमक, चाट मसाला पाउडर, और आवशकता नसार पानी डाल कर सभी सामगरियों को चित्रहां से मिला लेंगे अब हम इसमें करीब एक चमच तेल डालेंगे ऐसा करने से पकोड़े जादा तेल नहीं पियेंगे और इसे भी अच्छी तरहां से मिला लेंगे गोबी के पकोड़े का बैटर गाड़ा बना है इस तरहां से बैटर पनाने के बाद अब हम गोबी को मैरिनेशन से अच्छी तरहां से मैरिनेट करेंगे अब हम गोबी को मैरिनेश करके रख अब कडाई में तेल डालकर इंवब्धे माज पर गरम करेंगे तेल के गरम हो जाने के बाद अब हम गोबी को बैटर में दुपाएंगे और एक इट करके कडाई में डालते जाएंगे तलने के लिए इसी तरहां से हम बाकी की गोभी को भी बैकर में डुपा कर तल लेंगे तलने के दुरान इन्हें बीच पीच में उलगते पिलगते रहें और इन्हें दीनी आज पर पकाएं पकोड़ों को तब तक तलें जब तक की वे से नहरे भूरे ना हो जाएं जैसे कि आम देख सकते हैं कि कोभी की पकोड़े से नहरे भूरे हो चुके हैं इसलिए अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे स्वादिश्ट गोभी के पकोड़े बनकर त्यार हैं और धनी के शेटिंग के साथ गर्मा गर्म करों से वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और वीडियो के लिए हमारे चैनल रसोल ट्यूब से सब्सक्राइब करें धन्यवाद आप हमें पेस्बुक और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं